जय हिंद, bajrangistudypoint में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि UP Police constable के साठ हज़ार पदों पर भर्ती निकली है, जिसका ऑनलाइन आवेदन सत्ताईस तारीख से शुरू हुआ था। लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि लोग अपना प्रीलिमिनरी स्टेज भर रहे हैं लेकिन उनका OTP नहीं आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पर ये जानेंगे कि OTP नहीं आए तो क्या करना चाहिए और फॉर्म को हम लोग आगे कैसे भर सकते हैं। जैसे मेरा एक दोस्त था, उसकी दो दिन से OTP नहीं आ रही थी। उसने पहले ही दिन भर दिया था लेकिन उसकी OTP नहीं आ रही थी। तो आपको भी यही करना है जो उसने किया है और आप भी अपना फॉर्म भर लेंगे। जैसे आपने यहाँ पर अपना सारा पर्सनल डिटेल भर दिया, यानी पहला नाम, अंतिम नाम, आवेदक का पूरा नाम, जन्मतिथि, पिता का नाम, यानी आप सारी डिटेल भरेंगे। और क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, ये सब आपने भरा। फिर आपने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का जो भी डिटेल है उसको आपने भरा। फिर प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन भी आपने भर दिया। फिर उसके बाद नीचे आपने एड्रेस भी भर दिया। उसके बाद यहाँ पर एक होम का आ रहा है और एक प्रीव्यू एंड सबमिट का आ रहा है। तो पहले तो आपको ये देखना है कि आपने फॉर्म अच्छे से भरा है कि नहीं, और अगर आपने अच्छे से फॉर्म भर लिया है फिर आपने प्रीव्यू और सबमिट कर देना है। आप जैसे ही प्रीव्यू एंड सबमिट करेंगे उसमें आपको प्रीव्यू देखने को मिलेगा, फिर आप उसको कंफर्म कर दीजिएगा। फिर आपको OTP के लिए एक्टिवेशन मांगता है, जैसे ये प्रिलिमिनरी स्टेज है। फिर उसके बाद आपको होम पे जाना पड़ेगा और होम में जैसे यहाँ पर चार ऑप्शन है, जैसे अपना ही ऑनलाइन, तो आपने ये तो कर लिया होगा। उसके बाद नीचे OTP एक्टिवेशन, आपकी OTP नहीं आ रही है तो क्या करें। जैसे किसी की दो दो तीन तीन दिन तक ही OTP ही नहीं आ रही है, तो अगर आप भी ऐसे में है कि दो एक से दो दिन तक आपकी OTP नहीं आ रही है, तो आप देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, पांच ऑप्शन दिए गए हैं, important dates, vacancies, how to apply और FAQ और टेक्निकल हेल्प डेस्क। तो आपको टेक्निकल हेल्प डेस्क पे क्लिक करना होगा और फिर यहाँ पर लिखा है for more queries click here, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और फिर एक ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। तो आपको अपनी क्वेरी लिख देनी है, जैसे यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया। तो अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करते करते अदर्स में आप जाइए सबसे पहले, फिर बाकी आपको सारा वही भरना है कि इसमें अप्लाइंग पोस्ट फॉर सेलेक्ट एक ही आएगा, कांस्टेबल सिविल अपने कर दिया। फिर stage wise query preliminary stage का ही है, आ नहीं रहा है, यानी OTP एक्टिवेशन का नहीं आ रहा है। और आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डालनी है, आपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी जो भी है आपने डाल दिया, और रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। अब रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे मिलेगा इसको भी मैं बता दूंगा, लेकिन आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा। फिर एप्लीकेंट नेम, और यहाँ पर आप अपनी क्वेरी डाल देंगे कि मैंने या जो भी आपका नाम है, एक दिन पहले मैंने ये ऑनलाइन किया था और मेरे नंबर पर OTP नहीं आया है, और दोबारा मैं भर रहा हूँ तो भी OTP नहीं आ रहा है और कह रहा है कि रजिस्टर्ड हो चुका है। फिर आप अपनी यहाँ पर क्वेरी पूरी लिख देंगे, मतलब OTP से रिलेटेड, कि मुझे OTP सेंड करिए ताकि मैं अपना फॉर्म सबमिट कर सकूँ। फिर आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। फिर सबमिट करने के बाद आपको दो से तीन घंटे वेट करना होगा, और आप जैसे ही सबमिट के बाद दो तीन घंटे वेट करेंगे आपके मोबाइल पर OTP आ जाएगा और ये हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है। आप भी ये करके देखिएगा। और उसके बाद यहाँ पर देखना है कि आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिल रहा है, यानी आपको अभी रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है, तो आप पहले फिर से होम पे जाइए। ये आप होम पे आ गए, आपने अप्लाई ऑनलाइन पे किया, क्लिक किया, पहला स्टेज भरने के बाद आप यहाँ पर सब सारा सबमिट कर देंगे। फिर OTP एक्टिवेशन में जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, ठीक है, अभी नहीं पता है। फिर ये देखिए जैसे यहाँ पर है बैक टू लॉगिन, लॉगिन आपने किया, उसके नीचे लिखा है फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन नंबर, यानी अगर आपने वो भर दिया है और सबमिट कर दिया है और आपको रजिस्ट्रेशन नहीं मिला, OTP नहीं है, तो ये इसके लिए है। तो आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन में करेंगे, आपने किया, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, अपनी डीओबी डालेंगे और एसएससी रोल नंबर, यानी ये इसमें टेंथ का रोल नंबर डालना है। जो भी आपने हाई स्कूल में जो भी आपका रोल नंबर था वो आपको यहाँ पर इंटर करना है और कैप्चा कोड इंटर कर देना है। और फिर जब आप यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका यहाँ पर जब सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहीं पे फॉरगेट रजिस्ट्रेशन के नीचे नंबर लिख के मिल जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ये है। फिर यहीं से रजिस्ट्रेशन नंबर उठा के या इसकी फ़ोटो ले लीजिएगा, उसी को आपको यहाँ टेक्निकल हेल्प वाले डेस्क में फॉर मोर क्वेरीज के लिए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा। और यहाँ जो रजिस्ट्रेशन नंबर दिखा रहा है आप यहाँ पे भर देंगे, सारी अपनी क्वेरी लिख देंगे, लिख के सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के तीन चार घंटे के बाद आपके मोबाइल पर OTP आ जाएगा। इसमें डरने की ज़रूरत नहीं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फॉर्म फिल करिए, फिर फीस फीस डिपोजिशन आएगा, फिर आप OTP एक्टिवेशन में जाएंगे, सब कुछ डिटेल डाल के इंटर कर देंगे। फिर कैंडिडेट लॉगिन आप करेंगे और उसमें फ़ीस मांगेगा, आपको फ़ीस भरनी, फिर फ़ोटो अपलोड करके आपको फाइनल सबमिशन कर देना है। OTP के बाद ही आपको फ़ीस भरनी, यानी लॉगिन करने के बाद आपको फ़ीस भरनी है, उसके बाद ही आपको फ़ोटो और सिग्नेचर या जो भी टेंथ हाई स्कूल का मार्कशीट का जो भी डॉक्यूमेंट है उसे अपलोड करना है। उसके बाद आप फाइनल सबमिशन करके उसका प्रिंट ले लीजिएगा और उसे अच्छे से सेव कर लीजिएगा। तो अगर ये आपका काम कर रहेगा तो बताइएगा कि हाँ आपका भी हो रहा है कि नहीं, और ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा, बशर्ते आपको तीन चार घंटे इसके बाद वेट करना पड़ेगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर लें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही कहीं कभी प्रॉब्लम आई फॉर्म भरने में तो उसके लिए आपको हेल्प मिल जाएगी और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट आती है उस पर आपको चैनल से वह मिल जाएंगी। तो सबको ऑल the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।